Madhubani जिले के बेनीपट्टी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी का एक पत्र सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहा है। इस पत्र के जरिए BEO साहब ने बिना इजाज़त विद्यालय परिसर में मीडिया कर्मी को पूर्ण रूप से प्रतिबंध कर दिया है। ऐसे में लोगों ने खुलकर प्रतिक्रिया देना शुरू कर दिया है। एक तरफ जहां विद्यालय कर्मी खुशी जाहिर कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ लोगों ने आरोप लगाया कि BEO साहब की मिली भगत से विद्यालय में क्या खिचड़ी पक रही है जो मीडिया में आने से बच रहे हैं। बहरहाल हम पूरी कहानी को समझें इससे पूर्व आप देखना शुरू कर दिए हैं ABM LIVE और मैं हूं मनोज कुमार। दरअसल यह पूरा मामला उस समय सामने आया जब 23 मई को बेनीपट्टी के BEO ने एक तुगलकी पत्र जारी कर दिया। इस पत्र में बिहार सरकार के अपर सचिव सह विद्यालय विभाग के निदेशक गिरिबल दयाल सिंह का हवाला देते हुए प्रखंड के अधीन सभी विद्यालयों में मीडिया के द्वारा रिपोर्टिंग पर प्रतिबंध लगा दिया। आदेश पत्र में कहा गया कि मीडिया कर्मी प्रधानाध्यापक के बिना रिपोर्टिंग नहीं कर सकते। बेनीपट्टी के BEO के ये आदेश पत्र जैसे ही सोशल मीडिया में आया तो लोगों ने इस पत्र पर अपना प्रतिक्रिया भी देना शुरू कर दिया। लोगों ने आरोप लगाया कि सरकारी स्कूल में स्थिति ठीक नहीं है, शिक्षक समय पर विद्यालय नहीं पहुंच रहे, मध्याह्न भोजन की गुणवत्ता सवाल के घेरे में है, स्कूल में अनियम अनियमितता चरम पर है। बेनीपट्टी के BEO इस पर पर्दा डालने के लिए मीडिया को प्रवेश से रोकना चाहता है ताकि सच सामने ना आ। हालांकि इस आदेश के बाद Madhubani जिला शिक्षा पदाधिकारी नसीम अहमद ने समाचार संकलन पर लगी रोक के आदेश को निरस्त कर दिया।